हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब लोग उमीद है सब अच्छे ही होंगे इस दुनिया में हम कितनी ही प्रजातियों और समाजों को देखते हैं जिन मेंसे कईयों को हम जानते हैं और कईयों को जानने की इच्छा रखते हैं एक बार फिर से स्वागत है आप सब का हमारे चानल आज हमें कैसे ही समाज के बारे में बात करेंगे जिसके कई ऐसे राज हैं जो कोई नहीं जानता जी हां हम बात करने जा रहे हैं किनर समाज के बारे में कैसा होता है ये किनर समाज क्या इनकी शादिया होती हैं अगर होती हैं तो कैसे होती हैं इनकी सुहागरात एक किनर की पूरी जिन्दगी ही रहस्यों से भरी होती हैं उनके जन्म से लेकर उनकी मृत्यों तक। दोस्तों इस बात से तो हम सभी वाकिफ हैं कि एक किनर ना तो पूरी तरह पुरुष होते हैं और ना ही पूरी तरह सिस्त्री जिस वज़ा से वो पूरी जिंदगी और विवाहित रहते हैं पर दोस्तों आज हम आपको किन्रों की शादी के रहस्टे से वाकिफ करवाएंगे ये बात बहुत ही कम लोग जानते हैं कि किन्र समाज के लोग शादी भी करते हैं सबसे जादा हैरानी की बात तो ये है कि किन्रों की शादी कोई साथ जन्मों के लिए नहीं बलकि सिफ एक र किनर जिससे शादी करते हैं वो कोई आम इंसान नहीं बलकि उनके भगवान है जिससे उनकी एक रात के लिए शादी होती है दरसल ये है अरजन और नाक कन्या उलूपी की संतान इरावन दोस्तों अगर आप भी किनरों की शादी के समारों में जाना चाते हैं तो आपको तमिल के विलूपुरम जिले में जाना होगा जहां के कोवगाओं में धूम जाम से किनरों की शादी का जश्न मनाया जाता है इस गाओं में हर साल तमिल नव वर्ष की पहली पूर्णिमा से किनरों के विवहा का उत्सफ शुरू हो जाता है ये उत्सफ कितना शांदार होता है ये अठारा दिनों तक चलता है दोस्तों आपको बता दें कि 17 दिन किनरों की शादी होती है इस दिन हजारों किनर 16 श्रिंगार करके इरावन की दुलहन के रूप में शादी समारों में आते हैं और मंदिर में पुरोहिच से अपने गले में मंगल सूतर बंधवाते हैं जिससे वो विवाहित हो जाते हैं दोस्तों अब मैं आपको बता दूँ कि आखर किनरों की शादी के बाद क्या होता है शादी के अगले दिन इरावन देवता की मूर्ती को पूरे शहर में घुमाया जाता है उसके बाद उनकी मूर्ती को तोड़ दिया जाता है इसके बाद पूरा किन किनर समाज अपना श्रिंगार उतार देते हैं और एक विद्वा की तरह शोक बनाने लगते हैं तो दोस्तों ये था किनरों के विवास से लेकर उनके विद्वा होने तक का सच आईए अब जानते हैं कि क्यों किनर भगवान एरावन से एक रात के लिए शादी करते हैं और पन करने के लिए किसी राजकुमार की बली दी जाने थी जब बली की बात आई तो कोई भी राजकुमार आगे नहीं आया काफी देर बीच जाने के बाद जब कोई बली की बेदी पर चड़ने को तयार नहीं हुआ तब अरजन और नाक कन्या उलूपी के पुत्र रावन करेगा तभी पांडवों ने श्रीकृष्ण से अपनी समस्या का समधान पूछा तब श्रीकृष्ण ने स्वयम मोहिनी का रूप धारन किया और पांडवों की नगरी में चले आए उनके इस मोहिनी रूप को देखकर सभी उनके प्रेम में पागल हो जाते इस मोहिनी पे श्रीकृष्ण ने इरावन से विवार अचाया और अगले ही दिद इरावन की बली दे दी गई ईरावन की मृत्यों के बाद जिनके बारे में आज भी बहुत कम लोग जानते हैं परन्तु पुरानों और ग्रंथों के हिसाब से देखें तो शिवजी का आदी शक्ति रूप भी इनके जैसा ही है जिसकी पूरा हिंदु समाज पूजा करता है इसलिए हमें किन्रों के प्रती अपनी सोच को बदलना होगा उनका आदर समान का खयाल रखना होगा थांक्स पूर वाचिंगा वीडियो ओप यौल इंजॉइट तो डोंट फगेट तो लाइक, कमेंट और शेर आर वीडियो दो सुब्सक्राइब फोर मूव वीडियो ओडियो